नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल पे। Welcome to our channel. आज हम डिस्कस करेंगे PTC India, power trading corporation of India limited. ये कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है एंड क्या टारगेट रहेगा शेयर का, ये सारी चीजें हम कवर करेंगे वीडियो में। तो प्लीज पूरा वीडियो देखें एंड तक, जिससे हर एक सिंगल इंफॉर्मेशन आप तक पहुंच पाए। एंड एक चीज ऐड करना चाहता हूँ, कल ही हमने टाइटन को कवर किया था, जो हमारा पहला टारगेट था पैंतीस सौ का, वो आज ही अचीव हो गया है। और भी ऊपर के टारगेट्स के लिए आप ये वीडियो देख सकते हो। पीटीसी का बिजनेस मॉडल है, पीटीसी ट्रेडिंग करते हैं पावर की, बड़े पावर प्रोजेक्ट से, मींस परचेज एंड सेल करते हैं पावर की, चाहे वो लॉन्ग टर्म के लिए हो या शॉर्ट टर्म के लिए हो। ये कंपनी के क्लाइंट्स है NHPC, SJVN, Indian Railways, BPCL, HPCL, SAIL, Steel Authority of India Limited and और भी नाम आप स्क्रीन पे देख सकते हो। एंड इवन ये कंपनी नेपाल, भूटान, बांग्लादेश में भी ऑपरेट करते हैं। इन शॉर्ट ये कंपनी का कामकाज है पावर सेक्टर में। सोलह परसेंट ये कंपनी की हिस्सेदारी हमारी गवर्नमेंट ओन करती है, मीन्स ये कंपनी के ओनर्स है power grid, power finance, NTPC and NHPC. And बाकी के चौवालीस परसेंट रिटेलर के पास है, तैंतीस परसेंट फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास एंड बाकी डोमेस्टिक एंड म्यूचुअल फंड्स के पास है। और सारे डेटा हम Zerodha, Groww and Money Control से कवर करते हैं, जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन। एंड अगर आप Zerodha में अकाउंट ओपन करवाना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, जिससे अकाउंट डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो, फर्स्ट टाइम विजिट किया है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जहां हम सिर्फ क्वालिटी स्टॉक आपके सामने लाने की कोशिश करते हैं। एंड हम मोटिवेट होते हैं जब आप सब्सक्राइब करते हो। आप हमारे चैनल पे कोई भी शेयर उठा के देख लो, वो आपको लॉन्ग टर्म में एक अच्छा रिटर्न दे सकता है, दैट्स फॉर श्योर। तो बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं पीटीसी ने अब तक कितना रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को लास्ट पांच साल में। एक साल का रिटर्न देखते तो शेयर ने निन्यानवे परसेंट का रिटर्न दिया है, और जब हम पांच साल का रिटर्न देखते तो शेयर ने करीबन दो सौ अस्सी परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया है। अगर आपने पांच साल पहले सिर्फ दस हजार भी इसमें इन्वेस्ट किया होता तो आज उसकी वैल्यू होती अड़तीस हजार के आसपास, थर्टी एट थाउजेंड के आसपास। मीन्स ये शेयर ने आपके कैपिटल, आपके इन्वेस्टमेंट का डबल से भी ज्यादा कर दिया है पांच साल में एज पर द डेटा. ये सारी चीजें, ये सारे डेटा मैं आपके साथ इसलिए शेयर करता हूँ जिससे आप मोटिवेट हो सको, आपको भरोसा मिल सकता है स्टॉक मार्केट में। एंड ये सारे डेटा से आपको क्लैरिटी मिल सकती है कि हमें कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए और कहाँ इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। एंड मैं हमेशा बोलता हूँ गाइस, प्लीज इन्वेस्ट करो, एटलीस्ट आप अपने इनकम का दस परसेंट भी इन्वेस्ट जरूर करें। तो अब देखते हैं पीटीसी के फंडामेंटल्स क्या है, मार्केट कैप कितनी है। मार्केट कैप करीबन छह हजार करोड़ के आसपास है, पी रेशियो 14.92 है, जहां हम इंडस्ट्री पी देखते तो 61.23 है। Means as per the industry P ये शेयर अभी भी कंफर्ट दे रहा है एंड वैल्यूएशन वाइज भी काफी अट्रैक्टिव है। बुक वैल्यू 173 है, which mean इसके बुक वैल्यू से सिर्फ 51 पॉइंट्स महंगा मिल रहा है ये शेयर आपको। एंड इसके सामने 10 की फेस वैल्यू पे है ये share. And no doubt company साल का 500 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट बना रही है ऑन एन एवरेज। और अब हम चार्ट देख लेते हैं, थोड़ा टेक्निकल वाइज देख लेते हैं। शेयर अभी ट्रेड कर रहा है 224 के आसपास, जहां शेयर ने हाई लगाया था 225 का एंड 52 वीक हाई है इसका दो सौ चौवन।
अगर इस लेवल से 224 से रिजेक्शन आता है तो ये शेयर आपको 210, 200, 190 के लेवल्स दिखा सकता है। ये नोट करना, हमारे लेवल्स कभी भी ये लेवल्स पे मिलता है तो ये शेयर के बारे में जरूर सोच सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। और जहां हम टारगेट की बात करते हैं तो हमारा पहला टारगेट रहेगा 240, 250 एंड 260। मीन्स इस लेवल से भी 15 से 18% के आसपास का अपसाइड दिखता है आने वाले टाइम में। आप नोट करना, हमारे टारगेट आपको 12 से 15 महीने में अचीव होते जरूर नजर आएंगे। एंड इसमें और भी ऊपर के टारगेट्स दिखते हैं, जैसे ही 260 के टारगेट अचीव होते हैं हम इसे फिर से रिव्यू करेंगे आगे के टारगेट्स के लिए। कभी कोई भी गिरावट मिलती है तो जरूर सोच सकते हो शेयर के बारे में बिना कोई टेंशन के 250, 260 के टारगेट के लिए। एंड हर गिरावट पर आप एसआईपी भी कर सकते हो, एक्युमुलेट भी कर सकते हो। तो ये शेयर आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर ऐड करें, अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो बिल्कुल बने रहे। तो अपने पैसे ऐसी जगह निवेश करें जहां आपका पैसा, आपका कैपिटल सेफ रहे, एक नॉमिनल रिटर्न मिले आपको। आज नहीं तो कल वो शेयर आपको पैसा कमा के ही दे। अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है और आपको इन्वेस्ट करना है तो आप निफ्टी बीस, आई टी बीस के बारे में भी सोच सकते हो, इवन आप एसआईपी भी कर सकते हो इन दोनों में। तो ये था हमारा आज का वीडियो आपके लिए। एंड हाँ दोस्तों, अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो प्लीज अपने एडवाइसर से जरूर सलाह लें एंड सबसे ज्यादा आप खुद रिसर्च करें। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज एक लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं अब हम दूसरे वीडियो में, जुड़े हमारे साथ। Thank you so much for watching this video. अपना ख्याल रखना। जय हिंद।